नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Priyanka Singh स्वागत करती हूँ आप सभी का। आज इस वीडियो के थ्रू हम बात करेंगे कि अक्सर diabetes के पेशेंट्स में morning में जो ब्लड glucose लेवल्स हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़े हुए क्यों मिलते हैं। इससे पहले मैं बताना चाहूँगी कि जब भी आपका morning में blood glucose level higher side पे आता है तो ज़रूरी नहीं है कि वो आपके HbA1c को इफ़ेक्ट करे, यानी कि हो सकता है कि morning में आपकी sugar level थोड़ी सी बढ़ी हुई आ सकती है, लेकिन अगर आप HbA1c test कराएंगे तो वो normal range में ही आएगा। वहीं पर यह भी हो सकता है कि अगर आपकी ये morning blood sugar level एक लंबे समय तक बढ़ी रहे, इसी के साथ बहुत ज़्यादा बढ़ी रहे, तो यहाँ पर आपका जो HbA1c है वो अफेक्ट हो सकता है। तो आज इस वीडियो के थ्रू हम बात करेंगे कि ऐसे क्या-क्या reasons हो सकते हैं जिसके वजह से morning का जो blood sugar level है वो अक्सर हमें comparatively throughout the day ज़्यादा देखने को मिलता है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Dawn's phenomenon. इस फिनोमिना के अनुसार morning में हमारे बॉडी के अंदर cortisol का जो लेवल है वो ज़्यादा रहता है, growth hormone का जो लेवल है वो ज़्यादा रहता है, जिसके वजह से जो cortisol है, जो growth hormone है, ये हमारे liver को स्टिमुलेट करता है कि glucose की प्रोडक्शन की जाए, क्योंकि हम जो रात भर सोते हैं हमें नींद से उठाने के लिए बॉडी के अंदर जो sugar की मात्रा है वो थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए। वहीं पर अगर आप diabetic हैं, ऐसे में आपका जो बॉडी है वो सफिशिएंट अमाउंट में इंसुलिन प्रोड्यूस नहीं करेगा, या फिर आपके जो बॉडी के सेल्स हैं वो इंसुलिन की तरफ बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंट होंगे, जिसके वजह से cortisol hormone ने तो अपना काम करके बॉडी के अंदर blood sugar level बढ़ा दिया, लेकिन वहीं पर इंसुलिन की कमी होने की वजह से आपके जो शुगर लेवल्स हैं वो ज़्यादा ही बढ़ जाएंगे और ये एक रीज़न हो सकता है कि morning में आपके blood sugar levels बढ़े हुए मिलें। इसके अलावा जो दूसरा रीज़न हो सकता है वो हो सकता है वेनिंग इंसुलिन, यानी कि अगर रात रात में आपके बॉडी के अंदर इंसुलिन की मात्रा बहुत ज़्यादा कम हो जाए तो यहाँ पर भी morning में आपके जो blood sugar levels हैं वो बहुत बढ़े रह सकते हैं। इसके पीछे जो रीज़न है वो patient to patient, person to person vary कर सकता है, लेकिन जो कॉमन रीज़न हम देखते हैं वो ये है कि या तो जो पेशेंट्स अपने इंसुलिन की जो डोज है, लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन की डोज है, उसको टाइम से बहुत ज़्यादा पहले ले लें, जिसके वजह से morning होने तक उस इंसुलिन का असर ख़त्म हो जाए, तो यहाँ पे हो सकता है कि आपके शुगर लेवल्स morning में बढ़ जाएंगे। इसके अलावा एक पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है कि आपने जो यूनिट्स हैं वो प्रॉपर नहीं लिए, जितना आपकी बॉडी को रिक्वायरमेंट था उतना इंसुलिन आपने नहीं लिया, तो यहाँ पर भी अगर मेडिसिन की डोज लो रहेगी तो तब भी morning में आपके शुगर लेवल्स बढ़े हुए रह सकते हैं। थर्ड, इसके पीछे जो रीज़न हो सकता है, जो एक कल्प्रिट हो सकता है, वो हो सकता है सोमोगी इफेक्ट। इस इफेक्ट के अनुसार अगर हमारे बॉडी में sugar level बहुत लो होंगे तो उसको कंपेंसेट करने के लिए हमारा जो liver है वो बॉडी में sugar के लेवल को बढ़ा देता है।
ये उन पेशेंट्स में होता है जो पेशेंट्स रात को या तो बहुत ही कम खाना खाकर सो रहे हैं। अगर हम रात में मील जो है वो प्रॉपर नहीं लेंगे तो हमारे शुगर लेवल फॉल डाउन कर सकते हैं, जिसको कंपेंसेट करने के लिए जो हमारा बॉडी है वो morning में शुगर लेवल्स को बढ़ा देगा। या फिर ये भी हो सकता है कि आपने खाना कम खाया है लेकिन आपने अकॉर्डिंगली इंसुलिन की जो डोज है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में ली है। इस कंडीशन में भी आपके शुगर लेवल जो है वो रात के समय फॉल डाउन कर सकता है और फिर morning में हमारा बॉडी कंपेंसेट करने के लिए शुगर लेवल्स को बढ़ा देगा। इन सब प्रॉब्लम से बचने के लिए आप ये कर सकते हैं कि रात में अपने बॉडी में शुगर लेवल्स को चेक करके ज़रूर सोएं और अगर रात के समय आपकी बॉडी में शुगर लेवल बहुत ज़्यादा कम है तो अकॉर्डिंगली अपनी इंसुलिन की डोजेज मैनेज करें, अपना जो खाना पीना है उसको मैनेज करें और एक बार morning में भी उठते ही अपना blood sugar level ज़रूर चेक करें। और अगर ऐसा लगता है कि रात के समय भी आपका sugar level फॉल डाउन करता है तो एक बार morning में 4 से 5 एम के बीच में भी अपना शुगर लेवल ज़रूर चेक करें। हर एक पेशेंट की बॉडी में सुबह के समय शुगर को बढ़ने के जो चांसेस हैं वो डिफरेंट हो सकते हैं, तो यहाँ पे हमें उस पेशेंट से पर्टिकुलरली डायरेक्टली बात करनी पड़ती है, उसका पूरा जो रूटीन है वो जानना पड़ता है और हम तभी उस पर्टिकुलर डायरेक्शन में पेशेंट को गाइड कर पाते हैं कि कैसे वो morning में अपने शुगर लेवल को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप diabetes से संबंधित और कोई जानकारी चाहते हैं या आपको कोई क्वेरी है तो आप हमारी टीम से संपर्क कर सकते हैं। आप ओपीडी में आके हमें विजिट भी कर सकते हैं और नीचे दिए गए नंबर पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी टीम सामने से आपको हेल्प करेगी। जल्द मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे हेल्दी।